Hello friends, welcome back to our channel Swad Ghar Jaisa. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम बनाने वाले हैं mooli ke patte ki sabji. चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने मूली के पत्ते को ले लिया, उसको धुल के स्टेन कर लिया। स्टेन करने के बाद उसको बिल्कुल महीन महीन काट लेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। फ्रेंड्स, इस समय मूली के पत्तियाँ बिल्कुल सॉफ्ट आ रही हैं। चलिए फ्रेंड्स, तब तक हम मूली के पत्ते के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। फ्रेंड्स, मूली के पत्ते में भरपूर मात्रा में आयरन और फास्फोरस पाया जाता है, जो शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत मदद करता है। यह एनीमिया और हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करता है। पाचन क्रिया को दुरुस्त रखने के लिए फाइबर का सेवन बहुत जरूरी होता है और मूली के पत्ते में फाइबर की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। अगर आपकी पाचन क्रिया कमजोर है तो आपको इसका नियमित सेवन करना चाहिए। फ्रेंड्स, अब मूली के पत्ते की इतनी बेनिफिट्स जानने के बाद I hope आप मूली के पत्तों को नहीं फेंकेंगे। चलिए अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने चार आलू ले लिया है, उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। एक मूली लिया है, उसके भी छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। चार पांच हरी मिर्च ली है, आप अपने जितना तीखा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग हरी मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तीन चार कली लहसुन लिया और एक छोटा टुकड़ा अदरक का। सभी चीज़ों को हम काट के रख लेंगे। फ्रेंड्स, मूली से ज़्यादा मूली का पत्ता फ़ायदेमंद होता है। इसको खाने से या इसका जूस पीने से गठिया, बवासीर, शुगर, पीलिया जैसी कई बीमारियां में ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। चलिए अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे मेथी। फ्रेंड्स, इसमें मेथी का तड़का ही डालेंगे, हम इसमें कोई भी ज़्यादा स्पाइसेस का यूज़ नहीं करेंगे। अब हम इसमें कटे हुए लहसुन को डाल लेंगे। इसको हमें ज़्यादा जलाना नहीं है। और उसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे। पिंच भर हम उसमें हींग ऐड करेंगे और साथ ही साथ हम मूली भी डाल देंगे और आलू भी डाल देंगे। फ्रेंड्स, हम आलू को कुरकुरी आलू जैसी सब्जी बना लेंगे। फिफ्टी परसेंट आलू जब हमारा पक जाएगा तब हम उसमें मूली के पत्ते को ऐड करेंगे। हम इस सब्जी को बिना ढके पकाएंगे। अगर हम आलू को ढक देंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। इसको स्लो फ्लेम पे नहीं पकाएंगे, नहीं तो हमारा आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और हमें क्रंची कुरकुरी सी आलू चाहिए। और सब्जी को इसी तरीके से चलाते हुए पकाते रहेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आलू अब धीरे-धीरे गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें अदरक का जो टुकड़ा लिए थे उसको कद्दूकस करके ऐड कर लेंगे। तब तक फ्रेंड्स, आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो please like, share and subscribe my channel. Bell icon को दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
फ्रेंड्स, जब तक हमारी सब्जियां पक रही हैं कुछ बातों को और जान लेते हैं। आयरन और फास्फोरस के साथ साथ इसमें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और क्लोरीन, सोडियम, मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। Vitamin A, vitamin B, vitamin C जैसे ज़रूरी पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। अब हम इसी बीच सॉल्ट भी ऐड कर लेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही साथ हम इसमें मूली के पत्तियों को भी डाल देंगे। मूली के पत्तियां फ्रेंड्स बहुत ही सॉफ्ट हैं, देखिए डालते ही ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गई कितनी। अब हम इसे पाँच से दस मिनट और पकाएंगे और नाम मात्रा का हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और थोड़ा सा कलर देने के लिए रेड चिली पाउडर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो कोई और मसाले यूज कर सकते हैं, बट मेरी मानिए तो आप कोई मसाला ऐड ना करिए। mooli ke patte ki sabzi ऐसे ही बहुत टेस्टी लगती है और किसी मसाले की कोई नीड ही नहीं है। फ्रेंड्स, हमारी सब्जी कुरकुरी हो रही है जैसा कि हमें चाहिए। हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे क्योंकि हमें थोड़ा सा क्रंची और कुरकुरापन चाहिए। आप चाहे तो इस स्टेज पे गैस का फ्लेम बंद कर सकते हैं। अभी हम दो से तीन मिनट और सब्जियों को पकाएंगे ताकि ये और ज़्यादा टेस्टी लगे। फ्रेंड्स, हमारी ये mooli ke patte की टेस्टी सी सब्जी बनके रेडी हो गई है। आप इसे पराठा या रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी कितनी डिलीशियस लग रही है। ट्रस्ट मी गाइस, खाने में बहुत ही टेस्टी थी। शायद ये कैमरे में उतना अच्छा ना आ रहा हो, लेकिन रियल में ये बहुत ही देखने में भी टेस्टी और खाने में तो मैं बार बार वही बोल रही हूँ कि बहुत ही टेस्टी था। आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा ज़रूर। अब अगली बार आप अपने mooli ke patte को फेंकिएगा नहीं, उसकी ये मज़ेदार और टेस्टी सी सब्जी बनाइएगा और इसके हेल्थ बेनिफिट फ़ायदे उठाइएगा। मैंने इसको पराठे के साथ सर्व किया है, आप चाहे तो रोटी या पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। Thanks for watching, take care, bye bye. खाओ पियो मौज करो।